सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Digital Topic को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे हमारे चैनल पे आने वाली नई नई वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Digital Topic में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते होंगे e-filing का new portal आ चुका है जिसका नाम है e-filing 2.0। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप इस new portal से अपने aadhar card को pan card से कैसे लिंक करेंगे। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा आप अपने aadhar card को pan card से लिंक करने का स्टेटस कैसे चेक करेंगे। मैं आपको ये दोनों प्रोसेस अपने मोबाइल फ़ोन से ही बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जहाँ पे वीडियो का लॉन्ग प्रोसेस होगा मैं वहाँ पे खुद ही वीडियो को स्किप कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इस छोटे से इंट्रो के बाद। तो अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं दोबारा अपने मोबाइल के मेन ब्राउज़र में आ चुका हूँ। फ्रेंड्स, आपको भी सिंपली अपने मोबाइल के मेन ब्राउज़र में आ जाना है और अब आपको सिंपली गूगल सर्च बार में टाइप करना है e-filing, और जब आप इतना टाइप कर देंगे तो आपको सिंपली सर्च पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। फ्रेंड्स, जब आपका नेक्स्ट पेज लोड हो जाएगा तो आपको सबसे ऊपर ही income tax India e filing dot G O V dot in, जो कि इनकम टैक्स की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो हम इनकम टैक्स के new portal पर आ चुके हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ऊपर लिखा भी है e-filing 2.0। फ्रेंड्स, ये income tax ka new portal है जो कि अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो आज मैं आपको इसी वेबसाइट से aadhar card को pan card से लिंक करके दिखाऊंगा। तो अब आपको अपने aadhar card और pan card को लिंक करने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। और फ्रेंड्स, अब आपको आवर सर्विसेज के सेक्शन में सेकंड नंबर ऑप्शन मिल जाएगा लिंक आधार, जैसे कि मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिख कर भी आ चुका है लिंक आधार। तो अब मैं पहले सिंपली थोड़ा नीचे स्क्रॉल करता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाता है पैन का। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर फिल कर देना है जो कि 10 अंकों का होता है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है फिर आधार नंबर का। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिल कर देना है जो कि 12 अंकों का होता है। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है फिर name as per Aadhaar. Friends, जैसा आपके aadhar card में नाम है आपको सेम टू सेम यहाँ पे ऐसे ही फिल कर देना है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है फिर मोबाइल नंबर का। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कोई भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, बस आपको ये बात याद रखनी है, आप जो यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करेंगे वो आपके पास होना चाहिए, क्योंकि उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो आपको आगे फिल करना होगा। तो अब जैसे कि मैं यहाँ पे सभी डिटेल को फिल कर देता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपनी सभी डिटेल को फिल कर चुका हूँ। फ्रेंड्स, पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। आप जिन भी aadhar card और pan card को लिंक कर रहे हैं उसमें आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, कहने का मतलब यह है आपकी सभी डिटेल सेम टू सेम होनी चाहिए, तभी आपका aadhar card और pan card आपस में लिंक होंगे, वरना आपके aadhar card और pan card आपस में लिंक नहीं होंगे।
और अब जैसे कि मैं नीचे स्क्रॉल कर चुका हूँ फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिल जाता है I have only year of birth in Aadhaar card. Friends यदि आपके पास जो आधार कार्ड है उसमें सिर्फ आपकी डेट ऑफ बर्थ में ईयर ही दिए गए हैं, कहने का मतलब ये है उसमें डेट और मंथ नहीं है, तो आप इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, वरना इसे छोड़ देंगे। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है I agree का, आपको यहाँ पे चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है ध्यान से। और अब जैसे कि मैं यहाँ पे चेक बॉक्स पर क्लिक कर चुका हूँ, अब आपको नीचे बटन मिल जाता है लिंक आधार का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। और फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो मुझे ऊपर एक मैसेज भी आ चुका है। फ्रेंड्स इसमें एक ओटीपी होगा जो कि छः अंकों का होता है, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और अब जैसे कि मैं यहाँ पे ओटीपी फिल कर चुका हूँ, आपको भी सिंपली यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। और यदि आपके पास ओटीपी नहीं आता है तो आपको साइड में एक ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ रिसेंड ओटीपी का, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे और आपके पास ओटीपी आ जाएगा। और जब आप अपना ओटीपी यहाँ पे फिल कर देंगे, इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाता है वैलिडेट का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मुझे स्क्रीन पर एक मैसेज आ चुका है, इसमें लिखा है friends Aadhaar PAN linking complete successfully. तो अब मैं सिंपली यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं ऑटोमेटिकली e-filing पोर्टल के होम पेज पर आ चुका हूँ। फ्रेंड्स अब आपको अपने Aadhaar card pan card link status को जानने के लिए सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। और अब आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन मिल जाता है लिंक आधार, जैसे कि यहाँ पे डॉट डॉट भी आ रहे हैं, तो अब आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है और मुझे ऊपर लिख कर भी आ चुका है लिंक आधार स्टेटस। और फ्रेंड्स अब आपको नीचे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, पहला ऑप्शन है इसमें पैन का, यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर फिल कर देना है जो कि अभी अभी आपने लिंक किया है। और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है आधार नंबर का, आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर देना है जो अभी आपने वहाँ पर लिंक करते समय फिल किया था। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपनी डिटेल को फिल कर चुका हूँ। इसके बाद अब आपको नीचे बटन मिल जाता है व्यू लिंक आधार स्टेटस, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब आप जैसे कि देख सकते हो मेरे सामने एक मैसेज शो हो रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है आपके Aadhaar card pan card link की जो रिक्वेस्ट है वो यू आई डी ए आई जो कि आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर सेंड कर दी गई है। और अब आपको बाद में लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन में आकर अपने आधार कार्ड pan card के स्टेटस को चेक कर लेना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये पोर्टल अभी न्यू लॉन्च हुआ है, इसीलिए अभी आपका Aadhaar card pan card link नहीं हुए हैं। लेकिन फ्रेंड्स आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा ये तीन से चार दिन में आपके Aadhaar card pan card link हो जाएंगे। और फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ जब आपके Aadhaar card pan card link हो जाएंगे तो आपको क्या स्टेटस शो होगा। तो इसके लिए मैं सिंपली अब क्लोज पर क्लिक कर देता हूँ यहाँ से। और अब जैसे कि मैं यहाँ पे अपना pan card number और नीचे आधार कार्ड नंबर फिल कर चुका हूँ। और अब जैसे कि हमें नीचे बटन मिल जाता है पहले की तरह व्यू लिंक आधार स्टेटस, तो अब मैं सिंपली दोबारा यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे Aadhaar card pan card link का स्टेटस खुलकर आ चुका है। और फ्रेंड जब आपका भी pan card Aadhaar card link हो जाएगा तो आपको भी इस तरह से स्टेटस शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना pan card number और आधार कार्ड नंबर दोनों ही देखने को मिल जाएंगे, लेकिन फ्रेंड्स ये आपको मास्क में देखने को मिलेंगे, जिससे आप ये अंदाजा कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड और pan card link हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से कुछ स्टेप फॉलो करके आप अपने आधार कार्ड को pan card से लिंक कर सकते हैं, वो भी new portal से। तो फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, यदि वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, कोई क्वेरी, कोई डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी कमेंट का पूरा जवाब देंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।